हाय वीवर्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल zaika India ka पर। आज हम बनाने वाले हैं स्वादिष्ट मूंग की दाल का हलवा, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। इसकी रेसिपी मैंने अपनी मौसी से सीखी है। आज की इस वीडियो का श्रेय उन्हीं को जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। मूंग की दाल का हलवा बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है पाँच सौ ग्राम मूंग की दाल, आधा लीटर फुल क्रीम दूध, आधा cup milk powder. Milk powder यहाँ पर ऑप्शनल है, बिना मिल्क पाउडर के भी ये हलवा बहुत स्वादिष्ट बनता है। हाफ टी स्पून इलायची पाउडर, थोड़े से ड्राईफ्रूट्स और पाँच सौ ग्राम चीनी। यहाँ पर हमने जो मूंग की दाल ली है इसे पानी से धोकर सुखा लेंगे। इस तरह से दाल को कपड़े पर बिछा के हम इसे एक घंटे के लिए सूखने देंगे। यहाँ पर हमारी दाल अच्छे से सूख चुकी है, लेकिन फिर भी इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर बाकी है, इसलिए हम इसे सेक लेंगे और इसे तब तक सेकेंगे जब तक इसका कलर चेंज होने लगे। पंद्रह मिनट के बाद हमारी दाल अच्छे से सीख चुकी है। आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज होने लगा है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। एक बात का ध्यान रहे कि जब हम दाल को सेकें तब हमें इसको लगातार हिलाते रहना है। दाल ठंडी होने के बाद हम इसे पीस लेंगे। ध्यान रहे कि यहाँ पर हमें दाल को दरदरा पीसना है, उसका पाउडर नहीं बनाना। हमने दाल को बिल्कुल दरदरा पीस लिया है। आप देख सकते हैं कि पीसने के बाद भी ये कितनी दानेदार है। हलवा बनाने के लिए हमने एक पैन में दो कप घी गरम कर लिया है। अब हम इसमें मूंग की दाल ऐड करेंगे और इसे लगातार हिलाते हुए पकाएंगे। यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। हलवे को बनते हुए पाँच मिनट हो चुकी है। यहाँ पर ध्यान रहे कि हमें इसको लगातार हिलाते ही रहना है। यहाँ पर हलवे को पकते हुए दस मिनट हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें इलायची पाउडर ऐड करेंगे। इसी के साथ हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। मिल्क पाउडर को हमने पानी में घोल कर ऐड करना है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे। इसी के साथ अब हम इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे।
दूध डालने के पाँच मिनट बाद हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। अब हम हलवे को दस मिनट तक और पकने देंगे। तो यहाँ पर हमारा मूंग की दाल का हलवा बनकर बिल्कुल तैयार है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके हम इसे सर्व कर लेंगे। अब हमारे हलवे को हम ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे। तो लीजिए, खाने के लिए बिल्कुल तैयार है हमारा मीठा और स्वादिष्ट मूंग की दाल का हलवा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।